कुंभ राशि, कुत्ते से भी बुरा हाल होगा, दुश्मन घिनौना षड्यंत्र रचाएंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशियों के बारे में बताने वाले हैं। आपके जहन में काम का दबाव होने के बावजूद आपका प्रिय आपके लिए खुशी के पलों को लाएगा। आज सोच समझकर कदम बढ़ाने की जरूरत है, जहां दिल की बजाय दिमाग का ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। वैवाहिक जीवन में सब कुछ अच्छा महसूस होगा। जीवन में सरलता तभी रहती है जब आपका व्यवहार सरल रहता है। आपको भी अपने व्यवहार में सरलता लाने की जरूरत है। कोई रहस्य या गलती अभी आपको परेशान कर रही है। किसी सलाहकार या शिक्षक के साथ अपनी चिंताओं को शेयर करें। बुराइयां या बुरा व्यवहार आपके स्वास्थ्य या प्रतिष्ठा के लिए हानिकारक हो सकता है। इसके बजाय आध्यात्मिकता और ध्यान के बारे में सोचें या राहत के लिए कोई यात्रा करें। आज आप आशावाद और सकारात्मकता से भरे हुए हैं। उम्मीद और आत्मविश्वास के बिना कुछ भी हासिल नहीं किया जा सकता और इस समय आपके पास दोनों ही हैं। बस एक नई शुरुआत करें। विचार करने के लिए खूब समय लें, लेकिन जब काम करने का समय आए तो सोचना बंद करके अपने काम में जुट जाएं। धन राशिफल। आने वाले खतरे या मुसीबत के लिए आप अभी तैयार हैं। लोगों से बातचीत करें और अपने विचारों को उनसे बांटकर अपनी मानसिक शक्तियों का प्रदर्शन करें। सफर के दौरान गड़बड़ी की संभावना से बचने के लिए आज यात्रा न करें। इतिहास खुद को दोहराता है, इसलिए अच्छा करें और अच्छा पाएं। जीवन में लाभ और अच्छे परिणाम आपके परिश्रम व ज्ञान का नतीजा है। तो आज का दिन आगे बढ़ने का है। अपनी महत्वाकांक्षाओं व अपेक्षाओं को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करें। अपनी कंपनी की लोकप्रियता बढ़ाने के लिए इंटरनेट का सहारा लें। सब कुछ भूल कर वही करें जो आपकी इच्छा है। विश्वास रखें, विजय आपको अवश्य मिलेगी। दोस्तों, इसी तरह राशिफल के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपके जीवन में कोई परेशानी है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप मैसेज करें है, आपके परेशानियों का समाधान जरूर मिल जाएगा। लव राशिफल। अगर साथी की तलाश है तो अभी थोड़ा इंतजार करें, क्योंकि इंतजार का फल मीठा होता है। भविष्य में रोमांस के क्षण मिलेंगे। सफर में हुई गड़बड़ी या किसी की लाइलाज बीमारी के कारण तनाव महसूस हो सकता है। अपने आसपास के लोगों को ध्यान से सुने और शांत रहें। आप अपने प्रेम के लिए निजी कामों को स्थगित कर देंगे। आज के दिन को रंगों ने भरने के लिए किसी रोमांटिक फिल्म का कार्यक्रम बन सकता है। बस अपनी भावनाओं को काबू में रखें। अपने दिल की बातों को व्यक्त करने में अधिक समय न लें। सामान्य राशिफल। आप अभी काम में किसी नुकसान का सामना कर रहे हैं। अध्यापक या सलाहकार से मार्गदर्शन के लिए मिले। अपने स्वास्थ्य के लिए समय निकालें। अपनी चिंताओं को रहस्य न रखें या किसी जोखिम भरे व्यवहार में लिप्त न हो। यह समय अच्छे अवसरों से भरा हुआ है।
इस समय की मांग यह है कि आप धैर्य से लोगों की बातें सुनें और समझें। किसी छोटी सी गलती से आप भविष्य के सभी लाभों को खो सकते हैं। आपका मुख्य उद्देश्य व्यक्तिगत फायदों की तुलना में अपने प्रियजनों का ख्याल रखना रहेगा। जो लोग कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, वो ही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। ध्यान में रखने वाली बातें। बहुत कुछ आपके कंधों पर टिका हुआ है और फैसले लेने के लिए स्पष्ट सोच जरूरी है। आर्थिक रूप से आज आप काफी मजबूत नजर आएंगे। ग्रह नक्षत्रों की चाल से आज आपके लिए धन कमाने के कई मौके बनेंगे। अपने मेहमानों से खराब बर्ताव न करें। आपका ऐसा व्यवहार न केवल आपके परिवार को दुखी कर सकता है, बल्कि संबंधों में दूरी भी पैदा कर सकता है। रोमांस का मौसम है, लेकिन अपने जज्बात काबू में रखें, नहीं तो रिश्ते में खटास पैदा हो सकती है। जरूरतमंदों की मदद करने की आपकी कासियत आपको सम्मान दिलाएगी। आपको अपने जीवन साथी का सख्त और रुखा पहलू देखने को मिल सकता है, जिसके चलते आप असहज महसूस करेंगे। बिना किसी को बताए आज आप घर में छोटी मोटी पार्टी रख सकते हैं। करियर राशिफल। किसी खास की मौत या बीमारी से आज आप असहाय महसूस करेंगे। अचानक प्राप्त हुए धन का सही प्रयोग करें। अभी आप कुछ मजेदार करना चाहते हैं, इसके लिए लॉन्ग ड्राइव या पार्टी का सहारा ले सकते हैं। बुराइयों और पाप से खुद भी दूर रहें और अपने करीबी लोगों को भी बचाएं। आज भगवान स्वयं आपके आत्मविश्वास और कौशल को बढ़ाने के लिए आपको प्रसिद्धि और जीत दोनों का आशीर्वाद देंगे। कड़ी मेहनत इस दिन का मंत्र है, लेकिन आपको अपने सहकर्मियों के सहयोग की भी आवश्यकता पड़ सकती है। मार्केटिंग और ब्रांडिंग के क्षेत्र के लोगों को आज उन्नति के नए मार्ग मिलेंगे। स्वास्थ्य राशिफल। आज का दिन अपने स्वास्थ्य में सुधार और अपनी सेहत के लिए कोई दृढ़ संकल्प वाला कदम उठाने में बिताएं। आज आप काफी सख्त शारीरिक एक्सरसाइज वाली क्लास ज्वाइन या कोई डाइट शुरू कर सकते हैं, लेकिन यह भी तय है कि आप चाहे जो सोचें उस पर आसानी से चल पाएंगे। आप मानसिक सेहत के लिए भी सांस की एक्सरसाइज तथा योग आदि कर सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आज कम होंगी और आप इससे काफी हद तक आराम महसूस करेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं, औरतों को खुश करना है तो कुत्ते से सीखे ये गुण, हमेशा रहेगी संतुष्ट। आचार्य चाणक्य अपने दौर के महान विद्वान थे। उन्होंने अपने अनुभवों से चाणक्य नीति लिखी थी। इसमें उन्होंने लाइफ मैनेजमेंट से जुड़ी बातें भी बताई थी। इसमें पति पत्नी के रिश्ते को बेहतर करने की टिप्स भी है। इसमें बताया गया कि कैसे कुत्ते के कुछ खास गुणों को अपनाकर आप अपनी पत्नी को हमेशा संतुष्ट रख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं ये गुण कौन-कौन से हैं। संतुष्ट और खुश रहना। आचार्य चाणक्य की माने तो एक पुरुष को अपनी शक्ति और गुणों के आधार पर मेहनत करनी चाहिए। उसे इस परिश्रम से जो भी धन या फल मिले उसमें ही संतुष्ट व खुश रहना चाहिए। उदाहरण के लिए जब कुत्ते को भोजन दिया जाता है तो वह उसके कम या पसंद का न होने पर भी उसे खाकर संतुष्ट हो जाता है।
इसी तरह पुरुष को अपनी आमदनी से आए पैसों में ही खुश रहना और परिवार का गुजारा करना सीख लेना चाहिए। आप खुश रहेंगे तो आपकी पॉजिटिव एनर्जी से पत्नी भी खुश रहेगी। सतर्क और सावधान रहना। एक कुत्ता चाहे कितनी भी गहरी नींद में हो, लेकिन थोड़ी सी आहट होने पर भी तुरंत जाग जाता है। वह हमेशा सतर्क और सावधान रहता है। इसी तरह एक पुरुष को भी लाइफ में हमेशा सतर्क और सावधान रहना चाहिए। इससे आप अपने शत्रु या आने वाली मुसीबतों से बच सकते हैं। अपनी बीवी और परिवार की रक्षा कर सकते हैं। आपके सतर्क रहने से आपके परिवार का कोई नुकसान नहीं होगा। इस तरह आपकी बीवी खुश और संतुष्ट रहेगी। वफादार रहना। कुत्ता अपनी वफादारी के लिए जाना जाता है। उसे इंसान का सबसे वफादार दोस्त कहते हैं। वह अपने मालिक को कभी धोखा नहीं देता है। पुरुषों को भी यह गुण अपनाना चाहिए। उन्हें अपनी पत्नी के प्रति वफादार रहना चाहिए। पराई महिलाओं से आकर्षित नहीं होना चाहिए। पत्नी को कभी धोखा नहीं देना चाहिए। ऐसा कर वह पत्नी का भरोसा जीत लेंगे। वह आपसे हमेशा खुश रहेगी। बदले में वह भी अपनी वफादारी आपसे दिखाएगी। आपकी सेवा करेगी। आपको खूब प्यार देगी। बहादुरी दिखाना। कुत्ता समय पड़ने पर हमेशा बहादुरी दिखाता है। वह अपने मालिक की रक्षा जान देकर भी करता है। इसी तरह पुरुष को भी हमेशा पत्नी की रक्षा के लिए बहादुरी दिखाना चाहिए। यदि कोई उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे तो उसे सबक सिखाना चाहिए। उसके आत्मसम्मान की रक्षा करना चाहिए। इससे पत्नी आपके साथ रहकर सुरक्षित महसूस करेगी। उसके मन में डर नहीं होगा। एक संतुष्टि का भाव रहेगा। वीडियो में बताई गई जानकारी ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लें। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या इनका उपयोग करते हैं तो इससे पहले अपने नजदीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करें। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।